नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डीपी पांडे। हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने सवाल किया है। सवाल बिल्कुल पहेली की तरह है। सवाल पूछते हैं कि मेरे नाना के चचेरे चाचा के बेटा की बेटी से मैं शादी करना चाहता हूं, क्या शादी कर सकता हूं? अब ये आप भी जरा तर्क लगाइए कि उनका उनके साथ क्या रिश्ता हो सकता है जो उनके ननिहाल पक्ष का है, क्या वो व्यक्ति शादी कर सकता है? खैर, मैंने एक वीडियो बनाया था, वीडियो में मैंने सपिंड विवाह के बारे में बताया था और उसी वीडियो में ये उनका कमेंट है। सपिंड विवाह के बारे में मैंने डिटेल में बताया है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे रहा हूं, वहां से आप जाके देख सकते हैं। मैंने उसमें ये बात बताई थी, मैं शॉर्ट में बता दूं, जिस पर लेकर उन्होंने कमेंट किया है, जानना चाहते हैं कि कोई व्यक्ति जो हिंदू है वह व्यक्ति अपनी मां के तीसरी पीढ़ी में और पिता के पांचवी पीढ़ी में शादी करता है तो ऐसा विवाह हिंदू मैरिज एक्ट 1955 के Section 5 के अंतर्गत इलीगल होगा, वो शादी वैध नहीं मानी जाएगी। तो सपिंड विवाह करने से बचना चाहिए। हमारे बड़े बुजुर्ग भी कहते हैं, बाबू गोत्र में शादी मत करना, गोत्र में शादी करने से बचते हैं, सगोत्री विवाह नहीं किए जाते हैं, ऐसे विवाह ब्लड रिलेशन के माने जाते हैं, इसलिए इसे अवॉइड करना चाहिए। उनका जो सवाल है, उनका क्या वो महिला तीसरी पीढ़ी में है या चौथी पीढ़ी में है, दूसरी पीढ़ी में है, पांचवी पीढ़ी में, इसको जानने के लिए हम एक डायग्राम से उसको समझते हैं। अब उनका जो रिश्ता है, उनके नाना कहाँ हैं और ये कहाँ हैं। अब जरा देखते हैं हम लोग कि पहली बात हम जान लेते हैं कि ये कहाँ है। ये है व्यक्ति जिन्हें शादी करनी है। दूसरा, इनके ऊपर का जो पीढ़ी है, इनकी माँ की पीढ़ी है। माँ के ऊपर हम चलते हैं, इनके नाना है, नाना के ऊपर पर नाना है और पर नाना के ऊपर भी उनके पिता हैं, नाम कोई भी होगा, क्या पद होगा मुझे आइडिया नहीं इसका। उसके ऊपर भी एक पद हम मांग लेते हैं, परनाना। अब यहां से रिश्ता अलग हो रहा है इनका। कैसे हो रहा है कि इनके ये जो ये पॉइंट है, यहां मान लीजिए दो संतान होती हैं, एक तो मैंने ये बता दिया परनाना को और ये एक ये हो गए। यहां से एक संतान यहां होती है इनकी, और ये जो ये संतान हो रही है ये वाली, इनसे इनके नाना का जो रिलेशन हो रहा है वो चचेरे चाचा वाला हो रहा है, क्योंकि इनके पिता के तो भाई हो नहीं सकते और ना ही इनके बाबा हो सकते हैं। इनके नाना के चचेरे चाचा हैं, तो रिश्ता यहां से शुरू हो रहा है, इनकी खानदान यहां से शुरू हो रही है। अब ऐसे अगर हम चलते हैं तो देखते हैं कि इनके जो नाना हैं और इसके नाना के जो चचेरे चाचा हैं वो इस सीरियल में आ रहे हैं, और इनका जो बेटा है, जो इसके इनके नाना के चचेरे चाचा हैं, उनके जो बेटे हैं और उनकी ये बेटी है, और ये बेटी इनके रिश्ते में इनके माँ की बहन लगती है, तो इनकी मौसी होती है। अब देखा जाए पीढ़ियों को तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छठवीं पीढ़ी से इनका रिश्ता अलग हो रहा है। तो इसको हम कह सकते हैं कि ये अपनी मौसी से शादी कर रहे हैं, पद में उनकी मौसी लगेगी। इनके नाना के चचेरे चचा की जो बेटे हैं और उनकी जो बेटी है वो इनकी पद में मौसी लगेगी और इनकी माँ की बहन लगेगी। खैर मौसी लगे या जो भी लगे, लेकिन ये शादी उससे कर सकते हैं। जो हिंदू मैरिज एक्ट 1955 में बताया गया है वो तीन पीढ़ियों का परहेज मातृ पक्ष में बताया गया है और पिता के पक्ष में पांच पीढ़ियों का बताया गया है कि इसमें आप परहेज करें, इस सपिंड विवाह होगा। और ऐसे विवाह जो ब्लड रिलेशन में माने जाते हैं, नातेदारियों में माने जाते हैं, और ऐसी शादी को नहीं करना चाहिए, ये इलीगल मैरिज होगी। अगर किसी ने शादी कर लिया है तो उसकी शादी वैध नहीं मानी जाएगी। लेकिन इस सज्जन ने जो सवाल पूछा है, मैं मैं तो इस सवाल को पहेली की तरह कह रहा हूं कि एक पहेली हो सकती है। खैर उनका सवाल है, मैं बता दे रहा हूं कि ऐसे रिश्तों को कर सकते हैं, क्योंकि ये रिश्ता इनका पांचवीं छठवीं पीढ़ी का आ रहा है। आपने देखा होगा कि ये है, इनके ऊपर माँ है, उनके ऊपर इनके नाना है, नाना के ऊपर भी एक पर नाना है, उसके ऊपर भी एक नाना है, उसके ऊपर भी एक नाना है। तो इस तरह से छह पीढ़ी का इनका रिश्ता है। और उस व्यक्ति जिसको शादी जो कर रहा है उसके ठीक तीन पीढ़ी का परहेज माना गया है। तो कोई दिक्कत नहीं है, शादी कर सकते हैं। इस तरह की और वीडियो को आप देखना चाहते हैं और लंबी वीडियो देखना चाहते हैं, डिटेल में जानना चाहते हैं, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करिएगा, लाइक करिएगा। वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।